मित्रूं जय माता थी मित्रूं आज 12 सिटमबर मंगलवार का दुन है ऐसे में कैसा रहने वाला है आज का दिन उससे पहरे जान लेते हैं आज के पंचांग के बारे में आज दिनांक 12 सैप्टमबर 2023 और आज का दिन मंगलवार का है और आज भादर पत महा के सुकलपक्षे की तरुदस्तिती है इस तितिती पर असले का नक्षतर और सिवयोग का निमान होने बाला है और एक महा संयोग का बनने बाला है अब जीत मुहरा तेकारा बसकर बारा बसकर तालिस मिनट तक रहेगा वही राहुकाल सुबह साम को तीन बत के 21 मिनट से साम के 4 बत के 4 मिनट तक रहेगा राहुकाल में कोई भी सुबकारी करना असुब होता है चलिए आथ चान लेते हैं ऐसे में आपका दिन कैसा रहेगा आपको बताएंगे आपके व्यफार, व्यवसाय, करियर लव लाइफ और आपके स्वास्ते के बारे में कैसा रहनी बाला है आपको कौन से छित्रवे कारी करने से आपको ज़्यादा सफलता आपके मान, समान, इज़त बत परतिश्टा में बढ़ोतरी मिल सकती हैं घर वाले, परिवार वाले और समाज वाले किस परकार से आपके इज़त कर सकते हैं आपके धन में किस परकार से बढ़ोतरी होंगी आर्थिक इस्तियों में किस परकार से सुधार होगा और आपके जीवर में जो परिसानिया और जो आर्थिक तंग्या इस समय चल रही हैं उसे किस प्रकार से आप दूर कर सकते हैं मंगलवार के दिन भगवान बजरंग वली का होता है ऐसे में भगवान सिर्जाम दिक के किरपा से किस प्रकार से जीवर के कश्टों को आप दूर करोगे तो मित्रों आपको बताएगे इन सभी के बारे में सारी जानकारे विष्टार से वीडियो को आखरी तक देखेगा उससे पहले विडियो को लाइक करगे चैनल को सब्सक्राइब वबसे कर लें ताकि रोजाना रासी फल आपको समझ से मुल सके और आप आने वाले दिनों को बैहतर बना सकें मित्रों आज का दिन आपके लिए परिवार में नई खुसियों को लानी वारा है बैपार बैवसाई के चैत्र में आपको सहयोग्यों का सहयोग प्राप्त होगा जिससे की आपको अच्छा धनलाप की प्राप्ती होंगी पहले से बनाई गई योजनाएं आपकी ज़्यादा तरसफल रहेंगी और आप जिस भी छेतर में निवेश करोगे जिस भी छेतर में मेहनत करोगे वहां से आपको positive result देखने को मिलेगा इस रासी के जिन लोगों का आज बड़े हैं उन लोगों को अपने दोस्तों के साथ प्रिवार वालों के साथ रिष्टेदार वालों के साथ पार्टी पर दाने का मोका भी मिलेगा आप किसी कारे में किसी बड़े के सला ले सकते हैं जो आपके लिए आज काम आने वाली हैं आप किसी सांथ जगव पर थोड़ा सा समभ़ विता सुकोगे जो लोग property dealer हैं जो लोग builders हैं उन्हों लोगों को कोई बड़ा contract मिल सकता है परन्तु आप लोगों को मैं बताना चाहूंगा कि आप कॉН्ट्रेक्ट लेने से पहले किसी भी परकार का कोई भी डाउट होने से पहले आप एक भार कॉन्ट्रेक्ट को अवस्य स्instant जरूर पढ़ लें किसी भी सिगनेचर पर डोकुमेंट पर सिंगनेचर करने से पहले आप एक बर चरूद देख लें मतरु परिवार में किसी मांगली कारिकरम की योधना बन सकती है परिवार में साधी विवाह जैसे ही आवजन का प्रस्ताव भी मिल सकता है वहीं किसी नए महमान का आगमन भी आपके घर में हो सकता है आज के दिन सुभा सुभा आपको कोई बड़ी हस्तिक उसकवरी की प्राप्ती होगे जितका आप कई सालों से कई वर्सों से कई दिनों से इंतजार कर रहे थे वह आपको सुभा सुभा ही जैसे ही आप जागोगे जैसे ही आपका सवेरा होगा वैसे ही आपको सुनने को दिक मिल सकता है आज का दिन आपके लिए पहले से कफी बैतर होगा सिविल इंजिनिर्स की चातर भी आज कुछ नया सीखेंगे, कुछ नया पढ़ेंगे, कुछ नया जानेंगे और कुछ नया एक्सपरिमेंट करने की कोश्च में लगे रहेंगे कारिशेतर में आप अपनी काबिलियस से बेतर पर्फॉर्म करशकू के जिसे की आपके सहपाटी, सहकरمी और आपके बोस भी आपके कारी나대 से काफ़े परवावित होंगे आपके सैलरी में बड़ोतरी आपके पद में परूत्मन और आपके दैनिक दिंचरिया में काफ़ी बड़ा बदलाब होनी वाला है मतरूं आपको बहुत बड़ी और बहुत अच्छी शफलता आज के दिन प्राप्त होनी वाली है जौब के तलास खत्म कर रहे लोगों को जौब के तलास खत्म हो जाएगी और आपको एक अच्छी खासी अच्छी सैलरी और पैकेज वाली जौब जो है वो मिलने वाली है या जौफ के एच्छे ओपर भी आपको फोन के द्वारा या कॉल लेटर के द्वारा प्राप्त हो सकता है जीवन साथी के साथ मिलकर आप कोई नया भैपार प्लान चुरू कर सकते हैं जीवन साथी के पार्टर का आप पूरा से योग दे सकोगे जो लोग घर की महिलाएं हैं घर में रहती हैं उनलोगों को अपने प्रिवार के सविस जरूतों को पूरा करने में धियान देने की जरूत होंगी नहीं तो आपके चोटे मोटे कारे भी आप किसी को तकलिफ दे सकता है या किसी का मंदुखा सकता है इसलिए मित्रों आप लोगों से विंती रहेगा कि आप किसी भी कारी को करें तो सची सर्धा के साथ सचे भाव से करें विफजूल के खर्चों को कंट्रोल में करने की अवस्य कोसस करें फेफचूल के खर्चे अगर आप कंट्डोर नहीं करोगे तो आपको भविष्ज में परिछानी हो सकता है और आपको इसमें पैसो की तंगिया हो सकती है इसलिए आपको अपने फेफचूल के खर्चो को निंत्रिट करने की अवच्य जरूरत रहेंगी आपकी आर्चिक चिति काई को लेकर थोड़ा सा आलस यहां आ सकता है आप अपने टास्कों को पूरा न करके आप किसी और एक्टिविटी में ज्यादा समय दे सकते हैं जिसकी बज़े से आपको डाठ भी खानी पड़ सकते हैं इसलिए आप अपने कारी को समय से पुरुन पूरा कर लें फिर कोई औ और टास्किया कोई काम करें आज के दिन आपके लिए सबसे सुन्दर और काफी उप्योगी और लाबतायक रहने बाला हैं आप कोई नया काम प्राप्त कर सकते हैं जिससे आपके आर्थी किस्तियां पहले से काफी ब्याटर होगी प्राइवेट सिक्ष़कों के लिए वेतर प्रोजेक्ट को सही समय पर पूरा अवस्य कर लें अमत्रों आपको बताना चाहें के कि आप खुद को पोजिटिव महसूस कर सकोगे आज का दिन आपके लिए घर में कोई सुबकारी को आयोजित करने वाला हो सकता है जिसमें आप अपने सभी सगे सबंद्यों को इवाइट कर सकते हैं आप अपने दिन की अपेक्छा जो भी कारी करोगे वो आपका साम तक बूरा खोने वाला है आप अपने पुराने दोस्तों के साथ मुलाकात कर सकते हैं अगर आप कोई नया बिजनेस या प्रोपर्टी में निवेश्ट करने की यूजना बना रहे थे तो वो भी आप स्टार्ट करोगी तो आप अपने बजट के अनुसार पैसे को प्राप्त कर सकते हैं आज आपके किसी पहले के विचार में बदलाव आ सकता हैं आप अपने सभी चुनोतियों को दर्किरान करके तरक्की की रह पर आगे बढ़ने का फूर नफ परास करोगे आपके सभी मनोकामनाई पूरी होंगी आपको अचानक से किसी रिलेटिव के यहां घूमने जाने का मोका मिल सकता है या फिर आपको कहीं से बुलावा आ सकता है या बुलावा आपके बिजनस से सम्मंदित या आपने बैपार से सम्मंदित हो सकता है आप कहीं ऐसे जगह जा सकते हो तिरस अस्तल जिससे कि आपके मन के सांती प्राप्त होगी मन के गलत बिचार आपके दूर होंगे आप किसी भी फैसले में कोई आप से राई ले सकता है आपके दुआरा दिये गए राई सामने फाले की काफी मदद कर सकती है इसलिए आप दूसरों की मदद अवस्य करें आज के दिन आप अपने जीवन में चल रही परिसानिया और आर्थिक इस्तियों में वदलाव पाने के लिए आप भगवान स्रीहरी विश्णू जी की किर्पा को प्राफ्त करने के लिए गरीब मनुस्यों को भोजन अवस्य कराएं या यथा संबब जो हो सके आप उसे देने का प्रियास कर इस चादर दे दे या फिर आप उन्हें भोजन करवा दे या आप उन्हें चपल जूते जो भी जरूरत के समान है जो भी आप से बन पड़े आप देनी की अवस्य कोसित करें इससे आपकी आर्थिक हिस्थियों में काफी सुधार होने वाला है और आप अपने जीवन में पैसों से जुड़ी आर्थिक तंग्यों और मन में चल रहे कलेश को दूर करके जीवन में तरक्की को फ्राप्त कर सकते हैं वैपार वैविसाय के लिए भी आज का दिन काफी उत्तम रहेगा बहुत अच्छे और बहुत सुगंबन लाब देखने को मिल सकते हैं दामपत्य जीवन भी आपका खुसनुमा बना रहेगा आपका फैसला आपके जीवन में करियर में नया बतलाफ लाने वाला है आज का दिने आपके लिए रोज किया पेक्षा काफी बहत्रन गुजरने वाला है मतरों अगर आप शात्र हैं तो आप अपने पिछले कुछ सिलेवस को पूरा कम्पलेट कर सकते हैं चुटेवे सिलेवस को आज पूरा कर सकोगे जिससे कि आपके सहपाथी या आपके टीचर आपसे प्रभावित होंगे महिलाएं आज कामकाज में वैस्तर रहेंगी खुद पर कॉंट्पिडेंट रखने की अवस्से कोस्त करें लम्मिट के लिए भी आज का दिन काफी बहत्रिन रहेगा भावनाओं के कद्रोग करने की जरुवत अवस्से रहेंगी अचानक से धनलाफ होने से आपका घर में परसंता का माहौल बना रहेगा आपके पहले की समस्ताइं अवस्से दूर होंगी काम के प्रती आपका आत्म विस्वास ही आपको तरक्के की और लिधाएगा इसलिए आप अपने आत्म विस्वास को अडिक बनाए रखकर कारी को पहत्रिन तरीके से अवस्से पूर्ण करें जल्दबाजी में कोई भी निरने लेने से बचें जो भी करें सुमच से समस्कर करने की कोसिस करें आप अपने रूटीन में सुभा सुभा योग करने की अवस्से आदद डालें जिससे कि आपका स्वास्त काफी अच्छा होगा स्वास्त में बदला आप होनी बाला है इस रासी के जो लोग लेखक हैं उन लोगों को अपनी बुक या किताब पबलिस करने का मोका मिल सकता है जो लोगों को काफी फसंद आएगी मत्रों बाहर के जंग फूड ओईली खानों को खाने से बचें अन्यथा आपकी सेहत पर इसका बुरा इफेक्ट पर सकता है इसलिए आप बाहरी जंग फूड या ओईली खानों को खाने से परहेज अवस्य करें आप अपने जीवन में अगर किसी बड़ी विफदा का सामना कर रहे थे तो उन विफदाओं से आप छुड़कारा पाओ के और जीवन में नए सीरे से शुरुवात आज आसानी से कर सकते हैं आपके बैपार में गती आएगी व्यवसाही में विर्दी होगी और कारिश्यत्र में एक नए उमंग की प्राप्ती होगी सरकारी विभाग में कारिश्यत्र लोगों को प्राप्ती होगी सरकार की यॉर से आपको बेतनबता या रुका हुवा पैसा भी या आपको प्राप्त हो सकता है आज कोई भैपारिक निरन ले सकते हैं जो आपको पहुश्य में काफी ज़्यादा उज्वल इस्तितियों को लेने में प्राफ्त कर सकता है आपके आर्थिक इस्तितियों में पहले से काफी सुधार देखने को मिलेगा इलेक्ट्रिसियन का काम करने वाले लोगों के इनकम में काफी इदाफा होगा आपके ग्राहकों के संक्या में या आप जो भी प्रोजक्ट में कारी कर रहे हैं वो पहले से काफी अद्धा और काफी पहत्रिन होने वाला है परिवार की जिम्मेदारियों को आप समझने की कोसित करें परिवार की जिम्मेदारियों को पूरा करें परिवार में बढ़ रही जो भी आपके खर्चे हैं उन्हें पूरा योग और पूरा उठाने की आवज से कोसित करें प्रिवार के जिम्मेदारिया इस समय बढ़ने वाली हैं जिसे आप खुबी अपने बुद्धी हो अपने आत्मी स्वास के जरिये पूरा करपाने में सफल रोगे साम के समय परिवार के साथ सुहावने मोसम उठाने का परिवार को ज़ादा समय देने की वनसित कोस्त करें इस स्पोर्ट से जूड़े लोगों के लिए अपनी ट्रेनिंग पूरी मेहनत करने की जुरूत होंगे ये महनत आपको भविस्य में काफी नई उचायों तक लिजाने में आपको सफलता दिलवाने में आपका सयोग करने वाला है मत्रू आपका दिन बहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जैमाता दी अवस्य लिखें आपका दिन सुभो मंगल कारी हो जैमा बिंद वासनी